हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Vivek Mishra Trading में। सेमेस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं Equitas Small Finance Bank Limited है। क्वार्टर थ्री के रिजल्ट आ गए हैं, तो कैसे आए रिजल्ट उसको हम लोग इस वीडियो में साझा करेंगे। मैंने अभी हाल फिलहाल में आपको प्रकाश इंडस्ट्री, एसजेवीएन और एनएचपीसी तीनों पे अपडेट किया है, तीनों क्वार्टरली रिजल्ट पे, तो इनको भी चेकआउट करिएगा। और अभी जो Equitas Small Finance Bank है उसको हम लोग समझेंगे, फाइनेंशियल कंडीशन समझने के साथ ही चार्ट पे भी बात करेंगे। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें जिससे उनको भी इस कंपनी के बारे में पता चल सके। प्लेलिस्ट भी आप चेकआउट कर सकते हैं दोस्तों, बहुत सारी प्लेलिस्ट है, मल्टी बैगर स्टॉक हो गए डिविडेंड के लिए। आप लोग कभी-कभी सोचते हैं कि काश हम लोग इन शेयर जिसमें डिविडेंड अच्छा मिलता है उनका कहीं से प्लेलिस्ट मिल जाए, तो उस तरीके से मैंने यहाँ पे बहुत सारा अपलोड कर रखा है। बहुत सारी कंपनियां हैं जो डिविडेंड अच्छा पे करती हैं, बहुत सारी मल्टी बैगर कंपनियां हैं, तो चेक कर सकते हैं, क्या पता आपसे आपको उसमें कुछ अपने काम का मिल जाए, तो जरूर चेकआउट करिएगा। आप यहाँ पे ज्वाइन भी कर सकते हैं। टेलीग्राम का भी हम लोगों ने बना रखा है ग्रुप, वहाँ पे भी हम लोग आपको वीआईपी मेंबरशिप उपलब्ध है। जैसे कि अगर आपको कोई पर्सनल डाउट है किसी शेयर में तो वो भी पूछ सकते हैं। 150 का बस पेमेंट है, वहां पे यूपीआई द्वारा आप पे करके 30 डेज के लिए जो भी किसी भी शेयर में आपको दिक्कत है पूछ सकते हैं, या आप बस ज्वाइन कर सकते हैं क्योंकि वहां पे इंफॉर्मेशन भी पोस्ट होती रहती है। चलिए फटाफट समझते हैं। लाइक करिएगा जरूर जिससे और लोगों को ये रिकमेंड होगा। फिफ्टी एट रुपीज फाइव पैसे के अराउंड शेयर ट्रेड कर रहा है। आज जो मूवमेंट है वो बेहतरीन रही है। अर्निंग पर शेयर जो हो रही है कंपनी को दोस्तों वो 3.64 की हो रही है। बढ़िया मार्केट कैपिटल है और प्राइस अर्निंग रेशियो हम लोगों को ठीक ठाक देखने को मिल जाता है। तो रीजनल बैंक में आ जाता है, फाइनेंस से रिलेटेड मतलब बैंक की जितनी भी सर्विसेज होती हैं सेम ये भी प्रोवाइड करता है। अब अगर हम लोग दोस्तों इसके चार्ट पे देखें तो काफी टाइम तक ये जिस लेवल पे अभी ट्रेड कर रहा है वहां पे था स्टार्टिंग में, जब मतलब बहुत पहले 2022 के अप्रैल मार्च में। फिर उसके बाद इसने अच्छा ट्रेंड पकड़ा, जुलाई के बाद से अपवर्ड मूव किया एक लोअर लेवल से, और अभी भी उसकी तरह बरकरार बना हुआ है। तो समझते हैं, बहुत कुछ जानने को मिलेगा लॉन्ग व्यू के हिसाब से, शॉर्ट व्यू के हिसाब से सब। तो बढ़िया मार्केट कैपिटल है। बुक वैल्यू दोस्तों हम लोगों को इसकी थर्टी थ्री रुपीज नाइन्टी पैसे देखने को मिलती है और फेस वैल्यू 10 है, तो आपको सही रेंज में मिल जाता है, कुछ इतना ज्यादा ऊपर नहीं है। पर आपको एक चीज और नोटिस करनी पड़ेगी कि अपने जो 52 वीक के हाई के ज्यादा अराउंड है, और जो लोअर है इसका वो थर्टी सेवन रुपीज फोर्टी पैसे का था। बारह महीने की कंडीशन में बहुत जबरदस्त ग्रोथ दिखती है। प्रॉफिट जो है वो 83.5 परसेंट इंक्रीज हुआ है, सेल में भी बढ़ोतरी हुई है। और इस बार के जो रिजल्ट हैं दोस्तों वहां पे भी हम लोगों को ग्रोथ देखने को मिलती है, 64.1% का वहां पे भी ग्रोथ है। जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट है इसका मतलब वो बेटर आया है। अभी हम लोग कंपैरिजन जैसे कि Q2 के नेट प्रॉफिट में तो आपको दिख ही गया कि Q3 का जो है वो 46% इंक्रीज है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत शानदार इसमें प्रोमोटर्स की होल्डिंग है। यहाँ पे ऑल टाइम हाई की बात करें तो सेवेंटी सिक्स रुपीज एट्टी पैसे तक शेयर जा रखा है। रिटर्न ऑन इक्विटी का ट्रैक 7.35% देखने को मिलता है। रिटर्न ऑन एसेट की बात करें तो 1.09% का रहता है। तो इस प्रकार से हमको देखने को मिल जाता है। अब अगर हम लोग दोस्तों इसकी क्वार्टरली रिजल्ट को विस्तार से समझें तो हम लोगों को बहुत पॉइंट यहाँ पे नोट करने को मिलेगा। जैसे कि दिसंबर का आप देखेंगे तो वहां पे 77 करोड़ का फाइनेंसिंग प्रॉफिट, जो कि बहुत लंबे टाइम से हम लोगों को ऐसा देखने को नहीं मिल रहा था। आप यहाँ पे दिसंबर 2019 से पूरा ट्रैक देख सकते हैं। एक बार था सितंबर 2020 में जब 81 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ था। उसके बाद हम लोगों के नंबर या तो बड़े नंबर नेगेटिव में देखने को मिले या बहुत छोटे-छोटे ऑपरेटिंग में प्रॉफिट हो रहे थे। मार्जिन में भी थोड़ा बढ़ोतरी देखने को मिला 7% का। अगर हम लोग दोस्तों इन चीजों को ध्यान में रखते हुए नेट प्रॉफिट पे नजर डालें तो हम लोगों को लास्ट ईयर को दिसंबर को देखने को मिलेगा 108 करोड़ का इसका नेट प्रॉफिट हुआ था। इस बार 170 करोड़ का है, तो लास्ट ईयर से बैंक बहुत अच्छा ग्रोथ है। फिर पिछले क्वार्टर से बात करें तो पिछले क्वार्टर में बस 116 का था नेट प्रॉफिट, इस बार 170 है, तो यहाँ पे भी क्लियरली बैंक काफी अच्छा परफॉर्म किया है। और ये जो मूवमेंट है दोस्तों ये इसी प्रकार से अगर बरकरार रहती है तो ये बहुत ज्यादा ग्रो करेगा, क्योंकि आप 2011 से हम लोग डाटा देखते हैं यहाँ पे 2022 तक का, यहाँ पे कुछ साल गायब भी हैं, ठीक है, 2012 के बाद 2016 का ट्रैक है, तो हम लोग 2016 से स्टार्ट करते हैं क्योंकि यहाँ पे कुछ इतना है नहीं, देखने को मिलता नहीं है। तो यहाँ पे 85 करोड़, उसके बाद आप लगातार देखेंगे कहीं कहीं पे डाउन रहा है, पर 2020 के बाद से मैं मानूंगा कि ट्रैक थोड़ा बेटर हो गया था। अब ये दोनों कोविड के साल थे तो इस वजह से यहाँ का हम लोग थोड़ा देख सकते हैं कि थोड़ा कम था, पर स्टिल यहाँ पे जो अभी करंटली चल रहा है 12 महीने का, वहां पे 503 करोड़ का नेट प्रॉफिट दिखने को मिल जाता है। और अभी भी एक क्वार्टर बचा हुआ है, क्वार्टर फोर, तो थ्री क्वार्टर तो इस मतलब एफआई के हो गए और एक पिछले वाले एफआई का प्लस करके ये डाटा अभी हमको देखने को मिलता है। तो अभी अगर अगले क्वार्टर में भी ये 100 प्लस से ज्यादा का प्रॉफिट बनाता है तो यहाँ पे हम लोगों को नंबर और बेहतरीन देखने को मिलेंगे। तो इस प्रकार से जो ग्रोथ है वो बहुत शानदार है। जो अभी करंटली परफॉर्मेंस है बैंक का वो भी बहुत मतलब उम्दा है, क्योंकि इतना बड़ा प्रॉफिट हमको देखने को नहीं मिला था पुराने इसके डाटा देखेंगे। बाकी इसकी प्रॉफिट ग्रोथ, सेल ग्रोथ में काफ़ी अच्छा इन्होंने अपना ट्रैक रख रखा है। बाकी चीज़ों पे थोड़ा इनको वर्क करने की ज़रूरत है, ये भी चीज़ें और बेटर हो जाएंगी। बाकी कंडीशन की अगर बात करें तो बहुत बेहतरीन इसमें हम लोगों को प्रमोटर्स की होल्डिंग देखने को मिल जाती है। फिर उसके बाद जो अपने डोमेस्टिक इन्वेस्टर है उनकी होल्डिंग्स है, फिर फाइनेंस पब्लिक एफ आई की होल्डिंग्स है इसमें जो फॉरेन के लोग इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं, उसके बाद पब्लिक की होल्डिंग आ जाती है। तो बहुत शानदार शेयर होल्डिंग पैटर्न इसका देखने को मिलता है। चार्ट पे अपडेट लें दोस्तों तो करंट प्राइस के अराउंड मैं आपको यहाँ पे अपडेट कर देता हूँ। फिफ्टी टू रुपीज फिफ्टी फाइव पैसे के अराउंड सपोर्ट है। खरीदने के लिए आप इसको फिफ्टी सिक्स रुपीज एट्टी पैसे से लेके आप इसको खरीद सकते हैं लोअर लेवल पे फिफ्टी थ्री रुपीज तक। और टारगेट की बात करें तो एक टारगेट तो सत्तर रुपए का हमको दिखता ही दिखता है। उससे पहले अगर कोई टारगेट देखने को मिलता है तो वो अराउंड हम लोगों को sixty three, sixty four rupees thirty five पैसे के अराउंड हमको देखने को मिल जाता है। और अगर आप इसको और लंबा व्यू रखते हैं तो एट्टी फोर रुपीज़ फोर्टी फाइव पैसे की भी टारगेट की उम्मीद है। ग्रोथ में काफ़ी इस बार जो रिजल्ट है वो काफ़ी हेल्थी है। तो अब जो इसका ट्रैक है वो हमको थोड़ा यहाँ से ये जो रेड रेड में था इनसे कम से कम ये वाला जो ट्रैक है ये बेटर दिखेगा, तो यहाँ से उम्मीद जो है थोड़ी बढ़ जाती है। लेट्स सी अब कैसा इसका आगे का ग्रोथ रहता है। बाकी मैंने यहाँ पे आपको बता दिए लेवल्स कहाँ पे सपोर्ट दिखता है, कहाँ पे खरीद सकते हैं फाइनेंशियल कंडीशन को देखने के साथ ही। तो यही अपडेट हो जाएगा इक्विटास फाइनेंस बैंक पे। थैंक्स फॉर वाचिंग वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट के साथ नेक्स्ट वीडियो में।